दोस्तों, हमारे घरों में जो किचन होती है, किचन में हम इस प्रकार का fan इस्तेमाल करते हैं। ये जो fan है, इस fan को चालू और बंद करने के लिए हम स्विच का या फिर एमसीबी का इस्तेमाल करते हैं। एमसीबी को ऑन करने के बाद जो हमारा fan है वो चालू हो जाता है। अब यदि आप चाहते हो कि आपका जो fan है वो fan ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाए, चाहे आप किचन से बाहर भी चले जाओ तो भी आपका fan ऑटोमेटिकली कुछ समय के बाद ऑफ हो जाए, तो इस प्रकार से कुछ सर्किट आप बना सकते हो। इस सर्किट में आपको एक स्विच का इस्तेमाल करना है। इस स्विच को यदि आप प्रेस कर दोगे तो आपका जो timer है वो timer चालू हो जाएगा। मतलब कि जो भी आप टाइम इसमें सेट करोगे उस टाइम के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली आपका जो fan है वो ऑफ हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो मेरा fan ऑफ हो गया, थोड़ा सा ये रोटेट हो रहा है, मैं इसको टच करके रोक दिया, आप देख सकते हो ऑफ हो चुका है। तो आप देख सकते हो केवल इस स्विच को प्रेस करने के बाद fan ऑटोमेटिकली कुछ समय के बाद ऑफ हो गया। तो किस प्रकार से fan को ऑटोमेटिकली ऑफ करने के लिए पूरा connection करेंगे, चलिए इसको भी समझ लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो मेरे पास में fan है, इस fan को यदि मुझे डायरेक्टली चालू बंद करना है तो मैं क्या कर सकता हूँ कि जो एमसीबी है, इस एमसीबी के आउटपुट टर्मिनल से, मतलब कि जहाँ से पावर सप्लाई जाता है, इस वाले टर्मिनल पे fan के वायर को कनेक्ट करके डायरेक्टली fan को चालू और बंद कर सकता हूँ, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमारा कंडीशन ये है कि जो हमारा fan है, इस fan को चालू करने के लिए तो एमसीबी इस्तेमाल किया जाए, लेकिन बंद करने के लिए हम अलग से एक स्विच का इस्तेमाल करें, मतलब कि स्विच को प्रेस करने के बाद हमारा जो fan है वो ऑफ हो जाए। अब यहाँ पे ऑफ करने के लिए जो स्विच इस्तेमाल किया जा रहा है, इसके लिए भी एक कंडीशन ये रखा जा रहा है कि जो fan है वो fan थोड़ी देर के बाद में ऑफ हो। तो यदि आपके सर्किट में कुछ ऐसा कंडीशन आता है जहाँ पे ये कहा जाता है कि आपको किसी भी डिवाइस को थोड़ी देर के बाद में चालू करना है या फिर बंद करना है, तो इस काम को पूरा करने के लिए आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा timer. मैं यहाँ पे पिन टाइप वाली timer इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप चाहें तो कोई भी टाइप का timer इस्तेमाल कर सकती हो, ठीक है। फिलहाल के टाइम पे मैं ये वाला timer का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अब ये जो timer है, इस timer के साथ में कैसे पूरा connection करेंगे समझते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो आपका fan है, इस fan का जो फेज सप्लाई वाली वायर है, मान लेते हैं कि ये वाला जो वायर है ये फेज सप्लाई वाली वायर है, तो इस वायर को ले जाके timer का जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसके साथ कनेक्ट करना है। आपको क्या करना है, timer का जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो इस timer का जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो होता है 4 नंबर का टर्मिनल। तो इस वाले टर्मिनल पे मुझे इस वाले वायर को कनेक्ट करना होगा। तो मैं इसको डायरेक्टली कनेक्ट कर देता हूँ। इस वायर को लेके गया और यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देता हूँ इस प्रकार से। अब ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है, इस कॉन्टैक्ट को जो पावर सप्लाई दे रहा है, मतलब कि जो कॉमन टर्मिनल है उस टर्मिनल पे हमें फेज सप्लाई को कनेक्ट करना होगा। तो जो मेरा timer है, इस timer के ऊपर में यदि आप देखोगे तो ये जो circuit diagram है, इस circuit diagram में यदि आप देखोगे जो 4 नंबर का टर्मिनल है वो है एनसी कॉन्टैक्ट और 1 नंबर का टर्मिनल है कॉमन टर्मिनल। तो 1 नंबर टर्मिनल पे हमें फेज सप्लाई कनेक्ट करना होगा।
इस वाले fan के लिए। तो इसके लिए मैं एक छोटा सा वायर इस्तेमाल करता हूँ। इस वायर को ले जाके एमसीबी का जो फेस वाला टर्मिनल है, इस टर्मिनल के साथ इसको कनेक्ट कर दूंगा। मैंने इस पॉइंट पे इसको कनेक्ट कर दिया। अब इस वायर से जो पावर सप्लाई जाएगा वो जाएगा इस timer के एक नंबर टर्मिनल पे। तो एक नंबर का टर्मिनल यहाँ पर है, तो मैं इसके साथ इसको डायरेक्टली कनेक्ट कर देता हूँ इस प्रकार से। तो इस timer का जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसका इस्तेमाल कर लिया इस fan को फेस सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए। अब इस fan का जो न्यूट्रल वाली वायर है, इस वायर को ले जाके एमसीबी के न्यूट्रल वाले टर्मिनल पे डायरेक्टली कनेक्ट कर देंगे। मैं यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देता हूँ। इसको कनेक्ट करने के बाद यदि मैं timer को यहाँ पे लगा दूँ, एक बार ये इसको लगा देता हूँ। लगाने के बाद यदि मैं एमसीबी को चालू करूँ तो आप देखोगे fan मेरा चालू हो गया और एमसीबी को ऑफ करने पे fan मेरा ऑफ हो गया। मतलब कि अभी नॉर्मल कंडीशन में connection किया गया है, केवल timer का एनसी कॉन्टैक्ट हमने इस्तेमाल कर लिए है। अब timer के द्वारा इस fan को ऑफ करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस timer का जो कॉइल है, कॉइल का मतलब कि इसके अंदर जो रिले लगा होता है उस रिले को ऑपरेट करने के लिए जो ए वन ए टू टर्मिनल होता है उस पर हमें पावर सप्लाई देना होगा। तो इसका टर्मिनल भी हम देख लेते हैं। ये जो circuit diagram है इसमें बताया गया है कि जो दो नंबर और सात नंबर का टर्मिनल है ये होता है कॉइल का टर्मिनल। तो दो नंबर का टर्मिनल ये वाला है और सात नंबर का टर्मिनल ये वाला है। तो क्या करते हैं कि जो दो नंबर का टर्मिनल है इस पे हम फेज सप्लाई प्रोवाइड कर देते हैं और सात नंबर टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई। तो न्यूट्रल सप्लाई यहीं से लूप होगा, तो इसको थोड़ा सा लूज करके यहाँ पे मैं डायरेक्टली एक वायर को कनेक्ट कर देता हूँ और इससे जो पावर सप्लाई जाएगा वो जाएगा इस वाले timer के न्यूट्रल वाले टर्मिनल पे, मतलब कि ए टू टर्मिनल पे। इस वाले timer में सात नंबर टर्मिनल है न्यूट्रल सप्लाई के लिए, तो मैंने सात नंबर टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड कर दिया। अब ये जो timer है इस timer को फेज सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए मैं यहाँ पे स्विच का इस्तेमाल करूंगा। इस स्विच के साथ में मैंने ऑलरेडी दो वायर को कनेक्ट कर दिया हूँ। एक वायर मेरा जाएगा इस एमसीबी के फेस वाले टर्मिनल पे, तो फेस वाले टर्मिनल को मैं थोड़ा सा लूज कर देता हूँ और टर्मिनल को लूज करने के बाद इसी टर्मिनल के साथ मैं इस वायर को कनेक्ट कर देता हूँ इस प्रकार से। तो मैंने इसको कनेक्ट कर दिया। अब इससे जो पावर सप्लाई जाएगा वो जाएगा इस timer के दो नंबर टर्मिनल पे, मतलब कि ए वन टर्मिनल पे आपको पावर सप्लाई प्रोवाइड करना होगा। दो नंबर का टर्मिनल यहाँ पर है, तो मैं इसके साथ इसको कनेक्ट कर देता हूँ। ओके, तो पूरा connection कंप्लीट हो गया। अब मैं क्या करता हूँ कि जो मेरा timer है इस timer को इस बेस के साथ में कनेक्ट कर देता हूँ इस प्रकार से। इसको कनेक्ट करने के बाद हमें timer में टाइम को सेट करना होता है। जितना भी टाइम आप सेट करना चाहो आप सेट कर सकते हो। देखिए दोस्तों, इस timer में टाइम कैसे सेट करेंगे इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया हूं, तो यदि आप सीखना चाहते हो तो इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर वीडियो के एंड स्क्रीन में भी आपको मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करके देख लीजिएगा। ठीक है, तो सिंपली मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि 10 सेकंड का टाइम सेट कर देता हूँ इसको ऑफ करने के लिए। तो ये जो पूरा connection ये कैसे वर्क करेगा इसको भी हम देख लेते हैं। देखिए ये जो मेरा fan है, इस fan को यदि मुझे चालू करना है तो सिंपली क्या करूंगा, एमसीबी जो है इसको ऑन कर दूंगा। इसको ऑन करने के बाद मेरा जो fan है वो चालू हो गया।
अब ये जो fan है इसको यदि मुझे ऑफ करना है तो एमसीबी को ऑफ करके इसको मैं ऑफ कर सकता हूँ। आप देख सकते हैं ऑफ हो गया। दोबारा चालू कर देता हूँ। अब इसको ऑन करने के बाद मैं ये चाहता हूँ कि जो मेरा fan है ये fan ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाए 10 सेकंड के बाद। जैसे कि मैंने आपको बताया timer में मैंने 10 सेकंड का टाइम सेट किया हूँ, तो timer के द्वारा ऑफ करने के लिए मैं क्या करूँगा, जो स्विच है इस स्विच को सिंपली प्रेस कर दूंगा। इसको प्रेस करते ही आप देखोगे timer में एक इंडिकेशन ग्लो हो गया, मतलब कि timer का काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है। 10 सेकंड के बाद fan ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। आप देख सकते हैं fan का स्पीड कम हो गया, ऑफ हो चुका है। मैं इसको प्रेस करके बंद कर देता हूँ। यदि मुझे इसको दोबारा ऑन करना है तो चाहूँ तो मैं इसको ऑफ करके इसको चालू कर सकता हूँ, या फिर एमसीबी को दोबारा ऑफ ऑन करके चालू कर सकता हूँ। ठीक है, इस स्विच को ऑफ करने से क्या हुआ, fan मेरा कंटिन्यूसली रन होते रहेगा। लेकिन जैसे मैं इसको ऑन कर दूंगा तो जो भी टाइम इसमें सेट किया जाएगा उतना टाइम के बाद में fan जो है वो fan मेरा ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। आप देखिए यहाँ पे fan मेरा ऑटोमेटिकली ऑफ हो गया, स्पीड कम हो चुका है। इसको प्रेस करके दोबारा ऑफ कर देता हूँ, ऑफ हो गया। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।